एएमसी मतलब एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट, यानी एक साल का पैसा हम कस्टमर से पहले ही ले लेते हैं। थोड़ा सोचिए, हमारे एरिया में कितने टीवीएस के कस्टमर्स होंगे? 2000, 3000 या 5000 से भी ज्यादा। ये सभी कस्टमर कहाँ सर्विस करवा रहे होंगे? बिल्कुल ऐसा ही लोकल कहीं गैरेज में। अब ये बी एस सिक्स का नॉर्म्स क्या है कि आप हमेशा अपने ऑथराइज सर्विस सेंटर में ही सर्विस कराएं।
अभी आप सोचते होंगे कि एएमसी 600 में बेचेंगे, 700 में बेचेंगे या 800 में बेचेंगे या 900 में बेचेंगे और इसमें कमाई होगा या नहीं होगा। क्यों आपको ऐसा लगता है कि इसमें कमाई नहीं होगा? आइए थोड़ा समझते हैं।
जैसे 600 की एएमसी से कितनी कमाई होगी और 800 की एएमसी से कितनी कमाई होगी देखते हैं। जैसे मेरा मानना यह है, पार्ट्स की कमाई से पार्ट्स का वॉल्यूम बढ़ाएं, व्हीकल की कमाई से व्हीकल का वॉल्यूम बढ़ाएं और लेबर की कमाई से या वैस या कंज्यूमेबल की कमाई से आप एम्प्लॉय का सैलरी आप निकालें। तो ऐसे हम निकालते हैं। मान लीजिए 100 पेड सर्विस आप 300 रुपए में अगर करते हैं तो टोटल आपकी लेबर इनकम तीस हजार रुपया होती है। मानते हैं 100 कस्टमर में से 30 कस्टमर को भी अगर 800 रुपए में अगर आप एएमसी बेचते हैं तो आपकी टोटल कमाई होती है चौबीस हजार रुपये। बाकी 70 कस्टमर को तो आपने नहीं बेचा, तो 70 गुने 300 रुपये तो होते हैं 21,000। तो टोटल जो आपकी कमाई होती है वो होती है पैंतालीस हजार रुपये। यानी पहले उसी कस्टमर से आप कमा रहे थे तीस हजार रुपया, अब इसी कस्टमर से अब आप कमा रहे हैं पैंतालीस हजार रुपया, यानी 45,000। चलिए अब देखते हैं एएमसी को 700 रुपये में सेल करते हैं तो हमारी कमाई हो जाती है 42,000। अब एएमसी का रेट 600 रुपये में अगर सेल करते हैं तो हमारी कमाई होती है 39,000 रुपीज।
हमारे पास में अपॉर्चुनिटी कितनी है? 5000 से ज्यादा कस्टमर। और हमारे पास में पेड सर्विस के लिए आते कितने हैं? 100, 150, 300, 400।
चीजों को समझिए। पहले आप उसी कस्टमर से 300 रुपए ले रहे थे, अब उसी कस्टमर से उसके फायदे बताकर अब आप ले रहे हैं 800 रुपए। तो ये आपकी कमाई का डबल इनकम है। अब कस्टमर को कैसे कन्विंस करेंगे एएमसी के लिए, तो सबसे पहले समझते हैं। सबसे पहले आप कस्टमर से पेड सर्विस के बाद में आप एएमसी का चार्ज आप लीजिए। उनको बताएं कि अगला सर्विस आपका दो सौ छियासठ रुपया का होता है, जिसमें डिस्काउंट होने के बाद 200 रुपया आपका सर्विस हो जाता है। यानी अभी तो पार्ट्स बहुत महंगे हैं, तो पार्ट्स जितने कॉस्टिंग होंगे, 2000 का पार्ट्स होंगे तो लेबर चार्ज आपका, सर्विस चार्ज आपका घटते जाएगा, बिल्कुल इसी ग्राफ की तरह।
फिर भी अगर कस्टमर को महंगा पड़ रहा है तो उनके फायदे के लिए आप उन्हें बताएं कि अभी आप तीन सौ रुपया तो दे ही रहे हैं, एडिशनल आप पांच सौ रुपया अगर आप और देते हैं तो ये आपको एएमसी में हम जॉब कार्ड ओपन करते हैं, जिसमें आपका एक सर्विस का दाम आपका हो जाता है दो सौ छियासठ रुपया।
उन्हें बताएं कि पार्ट्स, ल्यूब और लेबर का रेट पे डिस्काउंट होने के बाद में ये रेट आपका 200 से भी नीचे तक जा सकता है।
और यही नहीं, इसमें 37 पार्ट्स पे CWI की तरफ से कस्टमर को वारंटी भी मिलता है, जिसमें CWI आपके अकाउंट में एमआरपी देता है प्लस लेबर चार्ज देता है।
एएमसी सेल करने का तीसरा तरीका, फ्री सर्विस रिन्यूअल। जिनका फ्री सर्विस खत्म हो गया है उनको रिन्यूअल करने के लिए आप उनको फोन करें पिछले साल का डाटा से,
जिसमें आप उन्हें बताएंगे कि आपका सर्विस रिन्यूअल का टाइम आ गया है जो पिछले एक साल के लिए था, जो अब खत्म हो चुका है, तो कृपया करके आप अपना सर्विस का रिन्यूअल करवा लीजिए।
सर्विस रिन्यूअल कॉन्सेप्ट से आप लास्ट ईयर का सोल्ड व्हीकल को फॉलो अप करके आप 50 से 80 परसेंट लमसम कस्टमर को आप कन्वर्ट एएमसी में कर पाएंगे, जिससे कस्टमर का रिटेंशन आपका बढ़ते जाएगा और ज्यादा से ज्यादा कस्टमर आपसे जुड़ने लगेंगे। महंगे पार्ट्स में CWI की वारंटी और एएमसी का डिस्काउंट से कस्टमर आपसे जुड़ने चालू हो जाएंगे, जिससे आपका पार्ट्स की इनकम आपकी बढ़ जाएगी, कंज्यूमेबल की इनकम आपकी बढ़ जाएगी, एक्सेसरीज की इनकम आपकी बढ़ जाएगी और आपको एक टाइम पर रैंप आपको बढ़ाना पड़ जाएगा, जिससे आपकी सर्विस में इनकम आपको डबल नहीं, ट्रिपल नहीं, उससे भी ज्यादा आपको आनी चालू हो जाएगी।